कार्तिक स्नान की कहानी। एक सास थी और बहू थी। कार्तिक का महीना आया तो सास कहने लगी, मैं कार्तिक स्नान के लिए तीर्थ जाना चाहती हूँ। बहू बोली, मैं भी साथ चलूँगी। सास बोली, नहीं, तू अभी छोटी है, अभी मुझे जाने दे। सास तीर्थ के लिए चली गई। बहू कुम्हार से तैंतीस कुंडे ले आई। रोज एक कुंडा भरकर रख देती। उधर गंगा जी में सासू जी की नथ गिर गई। बहू कुंडे में नहाती हुई बोली, सासू नहावे उंडे में, मैं नहाऊं कुंडे में। इतने में गंगा जी की धारा कुंडे में आ गई। साथ में सासू जी की नथ भी आ गई। बहू ने नथ पहचान ली और अपने नाक में पहन ली। महीना पूरा हुआ, सासू जी आई। बहू सामान लेने लगी तो सास नथ देखकर बोली, यह तू कहाँ से लाई? बहू बोली, यह तो मेरे कुंडे में गंगा जी की धारा के साथ आ गई। अब सास बोली, मुझे ब्राह्मण भोज कराना है। बहू बोली, सासू जी, दो ब्राह्मण मेरे भी जिमा दो, मैंने भी कार्तिक स्नान किया है। तब सास ने पूछा, तूने कहाँ कार्तिक स्नान किया? तो बहू बोली, चलो मैं आपको दिखाती हूँ। ऊपर गए तो देखा सारे कुंडे सोने के हो गए। बहू बोली, मैं रोज कुंडा भरकर रख देती और सुबह जल्दी उठकर नहाती और उल्टा करके रख देती। तब सासू जी बोली, बहू, तू तो बड़ी भाग्यवान है जो साक्षात गंगा जी तेरे पास आई है। तूने श्रद्धा और विश्वास से कार्तिक स्नान किया है तो भगवान ने तुझे ऐसा फल दिया। दोनों सास बहू ने धूमधाम से ब्राह्मण जिना जिमाकर दक्षिणा देकर विदा किया। हे भगवान, जैसा आपने सास बहू को दिया वैसा सबको देना, सबके कार्तिक स्नान का फल उन्हें देना। बोलो विष्णु भगवान की जय, तुलसी माता की जय। हरे कृष्णा, राधे राधे।